स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो श्रृंखला में। मेरा नाम है HP Solanki. Biomass co firing सुर्खियों में क्यों? दरअसल कुछ समय से कृषि अवशेषों से निर्मित बायोमास पेलेट्स की कमी देखी जा रही है। इसके चलते ताप विद्युत संयंत्रों में कोयले के साथ बायोमास को फायरिंग की गति धीमी हुई है। बायोमास क्या है? बायोमास पौधों या जानवरों द्वारा उत्पादित नवीकरणीय कार्बनिक पदार्थ हैं। इसमें लकड़ी, फसल अवशेष, मवेशी गोबर, खाद सीवेज, कृषि अपशिष्ट आदि शामिल हैं। आपको अवगत करा दें कि विद्युत या ऊष्मा उत्पादन के लिए ईंधन के तौर पर इसका प्रयोग किया जाता है। उल्लेखनीय है कि बायोमास ईंधन कार्बन न्यूट्रल होता है। स्मरण रहे, बायोमास का उपयोग विकसित और विकासशील देशों में परिवहन और विद्युत उत्पादन के लिए किया जा रहा है। बायोमास को Firing Kya Hai? यह कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास के साथ ईंधन के एक हिस्से को प्रतिस्थापित करने की विधि है। इसमें कोयले को जलाने के लिए डिजाइन किए गए उच्च दक्षता वाले बॉयलरों में कोयले और बायोमास को एक साथ दहन किया जाता है। हालांकि इस प्रक्रिया के लिए परंपरागत कोयला विद्युत संयंत्रों में आंशिक रूप से बदलाव भी किए जाते हैं। इससे कोयला विद्युत संयंत्रों से ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में भी कमी आती है। हालांकि बायोमास को फायरिंग के समक्ष कुछ चुनौतियां भी हैं, जैसे कि को फायरिंग के लिए मजबूत बुनियादी ढांचे का अभाव है। साथ ही पैलेट निर्माण क्षमता अपेक्षित क्षमता से काफ़ी कम है। एक चुनौती यह भी है कि अधिकांश बायोमास कोयला संयंत्रों तक नहीं पहुंच पाते, क्योंकि इसे आमतौर पर खेत में ही जला दिया जाता है। बायोमास पेलेट्स को संयंत्र स्थल पर लंबी अवधि के लिए स्टोर करना चुनौतीपूर्ण है। ये पेलेट वायु से नमी को जल्दी से अवशोषित करते हैं, जिससे वे को फायरिंग के लिए बेकार हो जाते हैं। बहरहाल सरकार द्वारा इस योजना को प्रोत्साहित हेतु कुछ कदम भी उठाए गए हैं। केंद्रीय विद्युत मंत्रालय द्वारा फरवरी 2022 में प्रत्येक ताप विद्युत संयंत्रों में 5 से 10 को फायरिंग को अनिवार्य कर दिया है। ध्यान रहे, कोयला आधारित ताप विद्युत संयंत्रों में बायोमास के इस्तेमाल पर राष्ट्रीय मिशन भी शुरू किया जा चुका है और इसे समर्थ नाम दिया है। अगर समर्थ मिशन की बात करें तो इसका उद्देश्य को फायरिंग के स्तर को वर्तमान 5% से बढ़ाकर उच्च स्तर पर लाना है। बॉयलर डिजाइन में अनुसंधान एवं विकास को बढ़ावा देना, बायोमास की आपूर्ति श्रृंखला में बाधाओं को दूर करना, बायोमास को फायरिंग में नियामकीय मुद्दों पर विचार करना। इसके साथ ही पूरे देश में राष्ट्रीय विद्युत प्रशिक्षण संस्थानों द्वारा पैलेट निर्माताओं के लिए कई प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। आपको हमारी ये वीडियो श्रृंखला कैसी लगी, आप like या डिसलाइक का चुनाव कर सकते हैं। साथ ही HP SOLANKI study को subscribe भी कर सकते हैं।